अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा कि कर्नाटक राज्य में विधानसभा के चुनाव हुए और रिजल्ट आ चुके हैं। अब आप लोगों के दिमाग में ये सवाल उठता है कि आखिर मुख्यमंत्री की नियुक्ति किस तरह से होती है, कौन नियुक्त करता है मुख्यमंत्री को और कैसे नियुक्त होता है और इसका काम क्या रहता है मुख्यमंत्री का। तो इस सब के बारे में हम लोग एक सामान्य जानकारी देखेंगे। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो सिविल सर्विस यानी कि UPSC, ias हो या फिर आपके स्टेट PCS के एग्जाम हो, वनडे एग्जाम हो, तो उनमें तो आप देखते हैं कि डायरेक्ट ही क्वेश्चंस इस टॉपिक से पूछ लिए जाते हैं। एक बार आप लोग कर्नाटक को देख लीजिए, ये हमारा प्यारा भारत है और दक्षिण भारत में आप लोग जाएंगे तो आप लोगों को यहाँ कर्नाटक देखने को मिल जाएगा। बेंगलोर इसकी राजधानी, इसकी सीमा गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल से लगती है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था और विधानसभा में 224 सीटें हैं, विधान परिषद है जिसमें 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें देखने को मिलेंगी। और 1,91,791 वर्ग किलोमीटर में आपका ये फैला हुआ है कर्नाटक। ये चुनाव करवाता कौन है? तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग। और आपको मालूम होना चाहिए एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। 25 जनवरी को आप लोग मत, क्या मतदाता दिवस भी मनाते हैं 25 जनवरी को। और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। और इसके पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। कौन थे? सुकुमार सेन थे। अब आप देखेंगे कि संविधान का अगर आप लोग अनुच्छेद 164 पढ़ें तो इसमें प्रावधान किया गया है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करेगा। कौन करेगा? राज्यपाल करेगा। अब आप देखिए किसी पार्टी को, जैसे कांग्रेस को बहुमत मिल चुका है, तो कांग्रेस के सभी सदस्य बैठ के या उनका जो शीर्ष नेतृत्व रहता है वो बैठकर एक नाम तय कर लेगा कि ऐसे मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, उसे विधायक दल का नेता चुन लिया जाएगा और उसी के नाम की सिफारिश आप देखिए कहाँ जाएगी, राज्यपाल के पास जाएगी और राज्यपाल उसे नियुक्त कर देंगे। और अब आप लोगों के मन में उठ रहा होगा कि राज्यपाल कौन होता है, तो संविधान के अनुच्छेद 153 को पढ़ेंगे आप लोग तो उसमें कहा गया कि राज्य, राज्यों के लिए राज्यपाल की बात की गई है। अनुच्छेद 154 में राज्य की जो कार्यपालिका शक्ति होती है ना, ये राज्यपाल में निहित होती है, लेकिन जो वास्तविक शक्तियां होती हैं आप देखते हैं कि वो मुख्यमंत्री में होती है। और अनुच्छेद 155 में देखें तो राज्यपाल की नियुक्ति की बात की गई है। अनुच्छेद 156 में राज्यपाल की पदावधि की बात की गई है। अनुच्छेद एक में राज्यपाल नियुक्त होने के लिए क्या अर्हताएं होनी चाहिए उसकी बात की गई है। अनुच्छेद एक में राज्यपाल के पद के लिए शर्तों की बात की गई है। अनुच्छेद एक सौ उनसठ में राज्यपाल द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान की बात की गई है। अनुच्छेद 160 में कुछ आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कृत्यों का निर्वहन की बात की गई है। अनुच्छेद 161 में क्षमा आदि और कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की राज्यपाल की शक्ति की बात की गई है। और एक तरह से आप लोग जिस तरह से केंद्र में राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रपति देखते हैं ना, उसी तरह से आप लोग कह सकते हैं कि राज्य में राज्यपाल रहता है। विधानसभा चुनाव में एक पार्टी के पार्टी के एक बहुमत प्राप्त नेता जो को राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जाता है। राज्यपाल के पास नाममात्र का कार्यकारी अधिकारी अधिकार है, लेकिन वास्तविक कार्यकारी अधिकारी आपका मुख्यमंत्री होता है। हालांकि राज्यपाल द्वारा प्राप्त विवेकाधिकार विवेकाधीन शक्तियां राज्य प्रशासन में मुख्यमंत्री की शक्ति, अधिकार, प्रभाव, प्रतिष्ठा और भूमिका को कुछ हद तक काम कर कम कर देती है। और आप लोगों के एक और दिमाग में आ रहा होगा कि मान लीजिए किसी को बहुमत नहीं मिलता है तब क्या स्थिति बनेगी। तब आप देखिए सबसे बड़ी जो पार्टी रहेगी उसे, जैसे सबसे ज्यादा आप देखते हैं कि विधायक जीत कर आए होंगे, उसे बुलाया जाएगा कि आप मुख्यमंत्री बनाइए अपना, वो आएगा, फिर दूसरे नंबर, तीसरे नंबर, लास्ट में आप देखिए ऐसे व्यक्ति को भी मुख्यमंत्री की शपथ दिलाई जा सकती है जो कहे कि आप देखेंगे कि हम मुख्यमंत्री के लिए अपना बहुमत जुटा लेंगे, चाहे वो विधानसभा विधान परिषद का सदस्य हो या ना हो, लेकिन छह महीने के अंदर उसे विधानसभा विधान परिषद का सदस्य चुनना अनिवार्य होता है, दोनों में से एक का। एक व्यक्ति जो राज्य विधानसभा का सदस्य नहीं है उसे छह महीने के लिए मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जा सकता है और उस समय सीमा के भीतर उसे राज्य विधानसभा की सदस्यता ग्रहण करनी होगी। ऐसा न करने पर उसे मुख्यमंत्री पद का त्याग करना होगा। जैसे ममता बनर्जी, आपने देखा होगा कि विधानसभा चुनाव हार गई थी, लेकिन फिर भी आपने देखा होगा कि मुख्यमंत्री बनी थी, लेकिन छह महीने के अंदर उन्होंने एक सीट खाली करवाकर वहां से चुनाव जीतकर क्या मुख्यमंत्री बराबर बनी रही। उद्धव ठाकरे विधान परिषद के सदस्य बने थे, जब वो आप देखिए मुख्यमंत्री बने थे उस समय वो सदन के सदन के सदस्य नहीं थे, ना तो विधान परिषद के ना ही विधानसभा के। और इसी तरह आप लोग नीतीश कुमार के बारे में देख लीजिए, वो भी आप देखते हैं कि क्या विधान परिषद से जाते हैं। सीएम के कार्यकाल, मुख्यमंत्री के कार्यकाल की बात करें तो मुख्यमंत्री का कार्यकाल निश्चित नहीं होता है, वह राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। राज्यपाल द्वारा उसे तब तक बर्खास्त नहीं किया जा सकता है जब तक कि विधानसभा में उसके पास बहुमत प्राप्त होता है। यदि वह विधानसभा में विश्वास मत खो देता है तो उसे त्यागपत्र दे देना चाहिए, अन्यथा राज्यपाल क्या कहता है, उसे हटा देता है, बर्खास्त कर देता है। अब आप देखिए विधानसभा में आपके पास बहुमत ही नहीं है तो आप क्या करोगे। अब मुख्यमंत्री की अगर हम लोग शक्तियों की बात करें और कार्यों की बात करें तो इसका मंत्रिपरिषद के संबंध में राज्यपाल केवल उन्हीं व्यक्ति को मंत्री के रूप में नियुक्त करता है जिनकी सिफारिश जिनकी सिफारिश मुख्यमंत्री द्वारा की जाती है। वह मंत्रियों के बीच विभागों का आवंटन और फेरबदल भी करता है मुख्यमंत्री। वह पद से इस्तीफा देकर मंत्रिपरिषद का विघटन भी कर सकता है, क्योंकि मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद का प्रमुख होता है। और एक बात आप लोगों को एक बात बता देता हूं, विधानसभा का सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। विधान परिषद के लिए 30 साल रखी गई है, ये आप लोग याद रखिएगा। राज्यपाल के संबंध में अगर हम लोग बात करें तो संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के तहत राज्यपाल और राज्य मंत्रिपरिषद के बीच मुख्यमंत्री एक कड़ी के रूप में काम करता है। मुख्यमंत्री द्वारा महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग, राज्य चुनाव आयोग आदि के अध्यक्ष और सदस्यों जैसे महत्वपूर्ण अधिकारियों की नियुक्ति के संबंध में राज्यपाल को सलाह दी जाती है। नियुक्ति राज्यपाल ही करता है, लेकिन सलाह दी जाती है। राज्य विधानमंडल के संबंध में सभी नीतियों की घोषणा उनके द्वारा सदन के पटल पर की जाती है मुख्यमंत्री के, और राज्यपाल को विधानसभा भंग करने की सिफारिश भी करता है। कुछ अन्य कार्य देखें तो वह योजना राज्य योजना बोर्ड का अध्यक्ष होता है। वह संबंधित क्षेत्रीय परिषद के क्रमवार उपाध्यक्ष के रूप में भी काम करता है। एक समय में इसका कार्यकाल एक वर्ष का होता है। वह अंतर्राज्यीय परिषद और नीति आयोग का सदस्य होता है मुख्यमंत्री। इन दोनों परिषदों की अध्यक्षता प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। वह राज्य सरकार का मुख्य प्रवक्ता भी होता है। आपातकाल के दौरान राजनीतिक स्तर पर प्रबंधक प्रबंधक होता है। राज्य के एक नेता के रूप में वो लोगों के विभिन्न वर्गों से मिलता है और उनकी समस्याओं के बारे में ज्ञापन भी प्राप्त करता है। वह सेवाओं का राजनीतिक प्रमुख भी होता है। कौन? मुख्यमंत्री। तो ये कहानी है आपके Chief Minister की, मुख्यमंत्री की, ठीक है। और भी किसी टॉपिक के बारे में बात करनी होती है, किसी पद के बारे में जानने की दिलचस्पी हुआ करे तो आप लोग नीचे उसके बारे में लिख दिया करिएगा।